तो हेलो दोस्तों, थोड़ा बात कर लेते हैं bank-nifty या Nifty का। एंड प्लस कुछ पॉइंट्स मैं आपको यहाँ पर ऑप्शन चैनल में बताने वाला हूँ, जो कि आपको देखना बहुत जरूरी है क्योंकि बहुत बड़ा मोमेंटम होने वाला है। तो इसके लिए आपको प्लानिंग करना पड़ेगा, प्लस ऑब्जर्व करना पड़ेगा, सब कुछ थोड़ा देखना पड़ेगा कि क्या एक्सपेक्ट हमको बड़ा प्रॉफिट मिल सकता है कि नहीं सकता है, ठीक है। एंड अगर एक चीज़ आप ऑब्जर्व कर रहे हो यहाँ पर कि मार्केट इकतालीस हजार आठ सौ से इकतालीस हजार आठ सौ से एंड बयालीस हजार छः सौ, यानी छः सौ इधर दो सौ इधर, लगभग आठ सौ पॉइंट में आठ सौ पॉइंट का मूवमेंट करने के लिए, यानी ये जो आपका डाउन हुआ है यहाँ से चार दिन लग गए इसको रिकवर करने में, ठीक है। चार दिन लग गए इसको रिकवर करने में। अब एक पॉइंट आप समझिए, एंड uh, जब भी क्या होता है कि साइलेंटली यहाँ पर बाइंग होता है ना, जब भी बड़े प्लेयर बैठते हैं तो क्या होते हैं, वो डायरेक्ट मार्केट को ब्रेक नहीं करते हैं। ऐसे अपने इंट्राडे में भी होता है कि जब भी कोई रेंज होता है और डायरेक्ट ब्रेकआउट हो जाता है, कोई बड़ी कैंडल बन जाती है, तो चांसेस ये रहते हैं कि मार्केट रिवर्स ही होता है, ठीक है, रिवर्स होता है। बट अगर यहाँ पर रेंज है एंड थोड़ा थोड़ा ब्रेकआउट होने के बाद बड़ी बड़ी कैंडल, मतलब इस मतलब नॉर्मल कैंडल बनती जाती है बड़ी वाली, तो चांसेस ये रहते हैं कि मार्केट कंटिन्यू हो जाता है, ठीक है। तो ये क्या वही नॉर्मल चीजें यहाँ हो रही है, बिल्कुल नॉर्मल चीजें हो रही है, रिकवरी हो रहा है, ठीक है। इसका मतलब ये कि एक्सपेक्ट हम कर सकते हैं कि जब भी यहाँ पर बड़ा ब्रेकआउट होगा तो इसका मतलब हमको बड़े ट्रेड मिलेंगे यहाँ पर, करेक्ट है। यानी आपका बयालीस हजार आठ सौ जब भी ब्रेकआउट होगा तो एक बड़ा ट्रेड मिलेगा। तो ये पॉइंट्स आपको ध्यान में रखना है दोस्तों, ठीक है। एंड एक पॉइंट और ध्यान रखना कि बयालीस हजार दो सौ के नीचे मार्केट होना चाहिए। ऐसा नहीं करना कि बयालीस हजार तीन सौ पे आगे आप सेल कर दोगे, रिस्क है। बयालीस हजार तीन सौ पे बिल्कुल रिस्क है। इसका रीजन भी अगर आप ऑप्शन चैनल में अगर आप देखो तो यहाँ पर आपको समझ में आएगा, ठीक है। एंड तो यहाँ पर अगर आप देखोगे क्लियरली आपको थोड़ा समझ में आएगा कि बयालीस हजार आपको यहाँ पर ये चीज़ें कैसे वर्क कर रही हैं। जैसे फॉर एग्जांपल ये रहा आपका bank-nifty एंड तो पॉइंट्स जो मैं बता रहा हूँ उसको आप क्लियरली अगर आप थोड़ा समझने की कोशिश करोगे तो आपको समझ में आएगा। अब मैं यहाँ पर क्या बता रहा था कि बयालीस हजार आपका बयालीस हजार दो सौ, बयालीस हजार दो सौ देखने का दो रीजन मैं आपको बताता हूँ, ओके। पहला रीजन अगर आप देखोगे बयालीस हजार दो सौ का क्लियर अगर आप देखोगे, ये है आपका बयालीस हजार दो सौ का, एंड आप देखोगे पुट साइड, ठीक है, पुट साइड आप देखो और फिर उसके बाद आप देखो यहाँ पर आपका कॉल साइड, ठीक, कॉल साइड देखो आज तो ये एग्जिट ही हो गया पोजीशन, यहाँ पर तो कोई पोजीशन नहीं, यानी मंडे को फ्रेश पोजीशन यहाँ पर ऐड होगा, ठीक है, फ्रेश पोजीशन ऐड होगा कॉल में। तो इसका मतलब क्या है, इसका मतलब ये है कि मार्केट क्या होगा, फ्रेश पोजीशन यानी क्या होगा, बायस एंट्री लेगा। जब बायस एंट्री लेगा तो वो बड़े लोग मतलब आ, पाँच मिनट में बहुत ज्यादा लोग एंट्री ले सकते हैं, क्योंकि पोजीशन जगह खाली है, तो जगह जब खाली रहती है तो बहुत लोग आने के बैठने की कोशिश करते हैं, ठीक है। तो उस हिसाब से अगर आप सोचोगे यहाँ पर कोई भी नहीं है, यानी एग्जिट पोजीशन है, ठीक है। चेंज हुआ क्लियरली यहाँ पर दिख रहा है, और यहाँ पर क्या है कि लोग यहाँ पर है, चेंज हुआ है सोलह हजार आज ही चेंज हुआ है, ठीक है। तो ओवरऑल अगर आप देखोगे तो यहाँ पर उनतालीस हजार का ओआई है एंड यहाँ पर आठ हजार का ओआई है, बट चेंज ओआई यहाँ पर सोलह हजार का और यहाँ पर क्या है कि जीरो, आप ये समझ लो कि जीरो है, ठीक है। तो इस केस में क्या होता है कि जब भी कोई रेजिस्टेंस लेवल के पास मार्केट, जैसे आज के एक सिनेरियो में क्या है कि मार्केट क्या है कि ऐसे कुछ रेजिस्टेंस लेवल के पास में है, ठीक है, रेजिस्टेंस लेवल के पास में, तो ऐसे सिनेरियो में क्या होता है कि बड़े लोग क्या होते हैं हैवी क्वांटिटी के साथ बाइंग होता है, जिसकी वजह से मार्केट क्या होता है, क्या होगा, रॉकेट की तरह ऊपर जाने के चांसेस होते हैं। तो इस पॉइंट को आप लोग ध्यान समझो, ठीक है। एंड उसके बाद अगर मैं और आपको यहाँ पर दिखाता हूँ एंड नेक्स्ट एक्सपायरी का भी अगर आप देखोगे तो यहाँ पर लोग क्या कर रहे हैं, नेक्स्ट एक्सपायरी का देखोगे सिंपल एंड बयालीस हजार दो सौ पे एंड ये रहा आपका बयालीस हजार दो सौ एंड सेम अगर आप देखोगे यहाँ पर बयालीस हजार दो सौ पे, करेक्ट। सबको यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर आ, लगभग तीन सौ है, यहाँ पर आठ सौ टोटल है, बट यहाँ पर क्या कि छह सौ है, बट आप देख रहे हो ये डिफरेंस एंड ये डिफरेंस, ये डिफरेंस एंड दोनों में कुछ भी अंतर नहीं है, ओके। बट चेंज ओआई में थोड़ा अंतर है, बट अगर टोटल ओआई में आप ओआई देखोगे तो इसमें छह सौ दो आठ सौ में कुछ ज्यादा डिफरेंस नहीं है। बट अगर आप यहीं पर देखो वो ये पर ढाई सौ पॉइंट है ना, और अगर आप इस स्ट्राइक पर पच्चीस वाला अगर आप देखोगे तो आपको क्लियर समझ में आया कि मैं आपको क्या बता रहा हूँ, बयालीस हजार दो सौ है ना। तो मल्टीपल स्ट्राइक प्राइस आपको समझना चाहिए कि आपको क्या हो रहा है। यहाँ पर आप देखो, अब इसका और इसका डिफरेंस देखो यहाँ पर, ठीक है, ओआई में आठ हजार यानी नौ हजार, ये सीधा सीधा पकड़ लो यार नौ हजार, यहाँ पर उनतालीस हजार है, है ना ओआई, ठीक है, सिर्फ ओआई। अब देखो तो लगभग तीस हजार का डिफरेंस यहाँ पर देखा। बट अगर नेक्स्ट एक्सपायरी हम देख रहे हैं दो तारीख वाला, तो वहां पर पोजीशन क्या एडिंग पोजीशन दिखा रहा है, उसमें कोई भी डिफरेंस नहीं दिखा। तो ये भी एक सिंडिकेट है, आप थोड़ा सा एनालाइज करोगे तो आपको और समझ में आएगा। ओपन इंटरेस्ट अगर आपको डिटेल में अगर आप समझते हो तो ये चीजें आप लोग बिल्कुल अच्छे से समझ पा रहे हो जो मैं अभी आपको बता रहा हूँ। तो हमारे लिए बयालीस हजार जो दो सौ लेवल है वो हमारे लिए स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल आपका वर्क करेगा ये, ठीक है, ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल वर्क करेगा। तो यानी जब भी मार्केट क्या होगा बयालीस हजार दो सौ को ब्रेक करेगा, है ना, ब्रेक करेगा तो चांसेस ये रहेगा कि मार्केट क्या होगा, रिवर्स होगा, ठीक। तो आप बयालीस हजार दो सौ पे और बयालीस हजार तीन सौ पे सेल करना रिस्की हो सकता है, ये पॉइंट आप ध्यान रखिएगा, ठीक है। एंड बयालीस हजार नीचे अगर यहाँ पर बयालीस हजार के नीचे अगर मार्केट जाता है तो फिर सेलिंग के लिए आप प्लानिंग कर सकते हो कि स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है। बट अगर बयालीस हजार दो सौ है तो ये कोई सपोर्ट लेवल नहीं है, इस पे आपको ट्रेडिंग के लिए प्लानिंग नहीं करना है। और सिर्फ और सिर्फ अगर मार्केट डाउन आता है तो आपको वेट करना है रिवर्सल पे, मार्केट बुलिश जाता है फिर जाके बाइंग करो, फिर जाकर आपको बड़े प्रॉफिट मिलेंगे। या तो आपका बयालीस हजार आठ सौ ब्रेकआउट हो या तो आपका बयालीस हजार दो सौ रिवर्सल हो। तो bank-nifty का आपको ये चीजें आपको ध्यान में रखना है। एंड Nifty का थोड़ा समझ लेते हैं कि Nifty में आपने क्या रखना है। Nifty में वैसे कुछ खास सिनेरियो है, Nifty में आप कहीं पर भी अपने स्ट्रॉन्ग सपोर्ट रेजिस्टेंस लेवल पे आप बाइंग सेलिंग निकल सकते हैं दोस्तों, ठीक है। अब जैसे फॉर एग्जांपल की अगर आप देखोगे ये क्या स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस लेवल है, strong support and resistance level है, मैंने ये ड्रॉ किया है, अठारह हजार, अठारह हजार आपका बीस, करेक्ट है। एंड सिंपल ये स्ट्रॉन्ग सपोर्ट लेवल है जहां से हमारे मैक्सिमम टाइम प्राइस रिवर्स हुआ है प्लस बाउंस हुआ है। बट अगर ये डाउन ट्रेंड आ रहा है तो ये क्या होगा, अगर रेंज होता है तो डेफिनेटली मार्केट डाउन आएगा, बट अगर डायरेक्ट ब्रेकआउट देता है तो फिर यहाँ से रिवर्स होने के चांसेस है। रिवर्स में जब भी आपका प्रीवियस, जब भी आपका प्रीवियस आप देखोगे मार्केट कहीं से पुल बैक हुआ है, ये स्ट्रॉन्ग बाइंग हुआ है, कंटिन्यू बुलिश गया है, तो आप ये एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो करंट मार्केट में कि मार्केट क्या होगा एंड इसी लेवल पर रुकेगा तो रिवर्स होगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। ऐसा होता है क्या करने के लिए, वो थोड़ी सी मार्केट क्या होता है यहाँ पर रिट्रेसमेंट के लिए थोड़ा सा ऊपर जाता है, बट जितना देर में ये ऊपर जाता है उस, उसके कम टाइम यानी दस मिनट लगता है ये रेंज होने में, बुलिश जाने में, तो वो लगभग दस मिनट में क्या होगा, ये पचास पॉइंट मूवमेंट करेगा। यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका पांच मिनट में ही आपका साठ सत्तर पॉइंट मूवमेंट कर देगा। तो आप इसके लिए आप तैयार हो। जब भी इस तरह का मूवमेंट आपको दिखता है कि स्ट्रॉन्ग बाइंग हुआ तो ये मत एक्सेप्ट कीजिए कि आपको ऊपर ही जाना है, आप रिवर्स ट्रेड करेंगे तो आपको ज्यादा बेनिफिट होगा, ठीक है। और मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पर जितने भी मैं ट्रेड लेता हूँ, ये सारे जितने भी ट्रेड हैं, या दो हफ्ते का, इस हफ्ते का, उस हफ्ते, पिछले हफ्ते का, जितने भी ट्रेड लिया हूँ सारे के सारे रिवर्स में ट्रेड लेता हूँ, रिवर्स ट्रेड करता हूँ मैं हमेशा, ठीक है। सिर्फ कल लॉस हुआ था हमारा, एक दिन लॉस हुआ था, दस दिन में हमारा एक दिन लॉस हुआ है, नौ दिन कंटिन्यू हमने प्रॉफिट किया, नौ दिन कंटिन्यू यहाँ पर वीडियो अपलोड किया है, आप जाके सारी वीडियो को आप देख सकते हो। नौ दिन हमने कंटिन्यू वीडियो बना के अपलोड किया है। आप वीडियो में जाओगे आपको यहाँ पर कंटिन्यू शॉर्ट वाले में आपको कंटिन्यू नौ दिन का आपको यहाँ पर आप देखोगे तो आपको पूरा दिन का यहाँ पर नौ दस दिन का जो भी है पूरा का पूरा डिटेल वीडियो मिल जाएगा। ओके, बाकी मैं कल पीनल भी शेयर करूंगा टेलीग्राम पे। ओके दोस्तों, तो Nifty में आपको क्या ध्यान रखना है वो मैं आपको पॉइंट बता रहा हूँ। Nifty में आपको सिंपल आपको इस लेवल को ध्यान रखना है आपका सत्रह हजार नौ सौ, सत्रह हजार नौ सौ पर अगर मार्केट यहाँ पर रेंज हो रहा है तो इसका मतलब आपको बाई नहीं करना, आपको सेलिंग के लिए प्लानिंग करना है, करेक्ट। एंड एक पॉइंट और ध्यान रखना है, Nifty and bank Nifty जब भी आप बाइंग सेलिंग करते हो तो आपको Nifty के लिए इंपॉर्टेंट सेक्टर जो आपका एनर्जी आप जरूर देखा करो, ठीक है। एनर्जी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, रिलायंस आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये सब चीजें आपके लिए इंपॉर्टेंट है। रिलायंस आपको देखना बहुत जरूरी है, अगर रिलायंस को आप नहीं देखोगे तो फिर आपके लिए थोड़ा सा आप कंफर्मेशन निकाला, मतलब प्रॉफिटेबल ट्रेड नहीं होता है अगर रिलायंस वगैरह का हम नहीं देखते हो तो ये बहुत हेल्प करते हैं, स्टॉक सेक्टर बहुत हेल्प करते हैं, ठीक है। एंड रिलायंस में आप देखो तो क्लियरली यहाँ पर क्या था आपका ब्रेकआउट था, करेक्ट। लोग क्या कर रहे थे आज बाइंग कर रहे थे, बट अगर आप देखोगे Nifty में तो Nifty में क्या हाल हुआ है, यहाँ पर अगर आप देखोगे Nifty का, करेक्ट, तो अगर आप Nifty का देखोगे, ये देखो, ठीक है, Nifty का आप देखो क्लियरली यहाँ पर क्या हुआ, ब्रेकआउट हुआ। ब्रेकआउट होने के बाद ये अठारह हजार सौ ब्रेकआउट हुआ, मार्केट क्या क्लियरली यहाँ पर आपका पचास पॉइंट का मूवमेंट किया डायरेक्टली लास्ट टाइम, बट लोग लगे थे बाइंग करने, मैंने भी बाइंग किया था, बैंक पर bank-nifty में बाइंग किया था, इसीलिए मैं bank-nifty में ट्रेड करता हूँ। bank-nifty का मुझे क्लियर कंफर्मेशन हो तभी मैं ट्रेड करता हूँ।
bank-nifty में और Nifty में आपका कंफर्मेशन होना सेक्टर का ही। bank-nifty इसलिए मैं ट्रेड किया था, क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या था यार, सपोर्ट और प्राइस क्या है, बाउंस हो रहा था, डेफिनेटली मार्केट प्राइवेट, ये प्राइवेट बैंक है, डेफिनेटली मार्केट यहाँ पर जब ओपन हुआ तो ये रेजिस्टेंस लेवल तक फेस करने गया, इसीलिए मैंने यहाँ पर बाइंग किया था। ओके, ये सब चीज़ें देखना बहुत जरूरी है दोस्तों, ये सब चीज़ें आप जरूर फॉलो कीजिए। And, uh, thank you so much friend video को वॉच करने के लिए। एंड, uh, कोर्सेज वगैरह ज्वाइन करना चाहते हो वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये ऑप्शन ट्रेडिंग मास्टर क्लास है एंड इसमें सब कुछ आपको डिटेल में बताऊंगा और कंसिस्टेंसी कैसे आप पैसे बना सकते हो, एक लॉट, दो लॉट, दस लॉट, जितने लॉट्स आप ट्रेड करना चाहो ट्रेड कर सकते हो। सिंपल मिनिमम कैपिटल में कैसे आप ट्रेड कर सकते हो एंड प्रॉफिटेबल डेली आप कैसे पैसे बना सकते हो, ये सब कुछ मैं आपको इस क्लास मतलब, ऑप्शन ट्रेडिंग मास्टर क्लास में आपको बताऊंगा। एंड बहुत ही नॉर्मल मैंने फीस रखा हुआ है, बट इससे इसका एक दो गुना मैंने फीस रखा था पूरा मेंटरशिप प्रोग्राम का, बट मैंने हाफ कर दिया जिससे आप सभी लोग सीख सकते हो। ओके, आप चाहो सीख सकते हो, बाकी आप अपने प्रैक्टिस करते रहिए, सीखते रहिए। ओके दोस्तों, तो thank you so much friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।